अब बिए टोपिक इस बाउट पॉर्फूल डाइट फॉर रॉनर्स गोल्डन डाइट फॉर रॉनर्स शैना अथ्वा पुलिस की बर्ती में दौर का बहुत मैतो है विशेश रूप से 1600 मिटर दौर का शैना अथ्वा पुलिस की नौक लिए चानने वालों को फिजिकल परिक समय में कैं दौर की आपर इक्स्या इंपोटेंट होने के साथ साथ अब भी निश्यद करती है कि अबभियार्ति साने रिक रूप से कतना सख्षम्में इस रेस को जीतने के लिए पारफुल स्टेमिना का होना बहुत जरूरी होता है तो फ्रेंड्स हम और आप आज के इस वीडियो में बात करेंगे कि स्टेमिना कैसे बढ़ाए वो भी दूद पिकर आज हम बात करेंगे कॉलिस्ट्रम यानि गाय का पहला दूद गाय के पहले दूद से मतलब है कि जब गाय बच्चा देती है तो उसके तुरंद बात जो पीला और गाड़ा दूद निकलता है उसे ही कॉलिस्ट्रम कहते हैं नदी में इस दूद को खीस कहते हैं खीस यानि कॉलेस्टरम इस्तंदारी जियों में मा के पहले दूद को खीस कहते हैं, खीस को सूपर हूट भी कहते हैं, मा का या पहला दूद बच्चे के लिए बहज जरूरी होता है, खीस बच्चे को जिवन भर रोगों से बचाए रखता है और उसका सारीरिक मान्चिक विक खास करता है, खीस को पिगला हुआ सोना भी कहते हैं, खीस से अमारी भूक भी बढ़ती है, खीस में प्रोटीन की मातरा लगबग 12-30 तक होती है, इस तरह से सामाने दूद के मुकाबले खीस में 4-5 गुना ज्यादा प्रोटीन होता है, तो फ्रेंस अगर आप एक रनर है औ खीस को अपनी डाइट में जरूर सामिल करें, खीस कितना पाउरफूल होता है, इसका अंदाजा आप इस बात से लगा सकते हैं कि जब पचड़ा पैदा होता है, तो वह अपने पेरपर खड़ा भी नहीं हो पता, और जैसे ही वह बरपेट खीस पीता है, तो इसके कुछ द और जिता सकता है, बस इसे अपनी डाइट में सामिल करें और रोजाना मेहनत करें, नाव ओके फ्रेंस इसी तरह के वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को जरूर जरूर सब्सक्राइब करें, ठैंक्स फॉर वाचिंग इस वीडियो, हैव इन नाइस डे, ठैंक यू.